और तेजी से जारकंड की समीन बंजर होती जा रही है इस रो और IIM एमदाबाद ने अपने एक रुसर्च में कहा है कि जारकंड की 54.8.9 लाख हेक्टेर भूमी बंजर होने की कगार पर है चारकंड में टेजी से जमीन हो रही बंजर इस रो और IIM की रिपोर्ट में वाखुलास है वी ए यू के वेगानिकों ने भी की पूस्टी जारकंड में करीब 54.8.8 लाख हेक्टेर जमीन बंजर होने के कगार पर है इस रो और IIM एम्दाबाद की से जमीन ने एक रिसर्च पेपर चारी किया है पिरसा क्रिशिव इस्विदाले के मृधा रसानी भाग के वेगानिक के मताबिर एस साल बारिश में पठारी क्षेतर के खेतों से मिट्टी पानी के साथ बह गया है इसके कारण जमीन पंजर हो रही है उर्बो रता घड़ जाता है वाग्यानिक अर्विंद कुमार के मताबिक सरकार को पहले से इस बात की जानकारी दी जा चुकी है उसके कुछ उपाई भी बताए गए हैं जिसे हम हर साल 25 लाक्टन मिट्टी बचाने का प्रयास कर सकते हैं कि रिमेडियल हम लोगों को जारखंड में जो प्लेट्व एरिया है वहाँ पर एक प्लानिंग के तहत हम लोगों को अग्रिकल्चर करना पड़ेगा इसमें सबसे पहले यह करना पड़ेगा कि जो हमारा लैंड है उसकी सुटेबिलीटी क्या है सबसकी अगर हमारा अपलेंड है जहाँ पर स्वाल एरोजन जयदा होता है वहाँ पर सबसे में काम हम लोगों को करना पड़ेगा कोहाँ पर हम लोगों को बंडिंग पर धियान देना पड़ेगा करीद करीब 10 लाख हेक्टियर असडिक सॉयल है डिग्रेटिड लैंड दो से तीन लाख हेक्टियर है तो इनके उपचार के लिए भी डॉलमाइट का इस्तमाल वगरा को प्रोमोट किया जा सकता है तो ये एक प्रॉबलम अवश्य है और इसे प्राइरटी में लेने की हमें अवश्यक्ता हमें महसूस हो रही जारकन का कुलक शित्रिपल 89,000,000,000 हेक्टियर है जिसमें 28,000,000 हेक्टियर जमीन पर खेती हुआ करती है लेकिन अब 68,000 अब 7,750 जमीन बंजर होने के काकार पर है जो चिंता का वीश है जारकन के अबादी बढ़ रही है लेकिन खेती की जमीन खट रही है न्यूस 11 भारत के लिए राजी सी केमरापरसन कॉशल के साथ शैनवाज अखतर किरिको लाइक अंड शेयर वीडियोस सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन न्यूस 11 भारत सच है तो दिखेगा